हालो एरिवन आज की क्लास में बच्छों हम अगेन कौन क्यों मिरर से मेरा फॉर्मुला ही ड्राइब करेंगे लेकिन बच्छों ये मिरर फॉर्मुला आज होगा कौन क्यों मिरर से बनने वाली वर्चूल इमेज के लिए लांस्ट लास में मैंने रियल इमेज के लिए यहाँ पर मेरा फॉर्मुला प्रूफ किया था लेकिन बच्छों आज हम प्रूफ करेंगे इसको किसके लिए वर्चूल इमेज के लिए और मैं 100% आपको गारंटी से दाविश से कहता हूं कि वर्चूल इमेज के लिए मेरा कोन से अब्जेट की कंडिशन पर बनाता है तो यदि आप object को कहा ले लेते हैं에 focus & polling के मीड में परूर। है तो चलो पहले हम virtual image बनाते हैं और हम देखते हैं कि इस रिमेंज को बनाने के लिए हमें कितने टाइब का इंस यहाँ यूस लेना पड़ रहा है तो चलो इससर्ट करते हैं यह कौन के रहें बचवों यह कौनके मिरर हैं और जैसे डायगरम मना रहो बच्छो वेसे वेसे इसको शीकने की कोशिश करना है इसका principal axis है यह फिर फिनसिबल एक्सिस हो गया सबसे पहले बच्छो में एक नेरे लेता हो पहले यह एक रह लेता हूं और राइस सेंटर पा्स करवा देता हूं यह सेंटर और पांस करवा देता हूं और व करव तो यह अभी अपने पास क्या है अब्जेक्ट है आप ही देख रहूंगे कि इस ऑब्जेक्ट से एक रेसों में अल्रडी ले चुका हो सेंटों कर बचल वाली आप्टर रिफ्लेक्शन यहां से सेंट पात को रिटन करके जाएगा लेकिन बच्छों अभी हमें और रेस यहां लेना है तो एक रेह यहां मैं ले लेता हूं यह एक रेह ले लेता बच्छों में यहां कौन्सी वाली पाले टू प्रिंसिबल एक्सिस लेंगे वो खास से पास होगी फोकस से पास होगी लेकिन अभी मैं इसको पास नहीं करवा रहा हूं रिफ्लेक्ट नहीं करवा रहा यह रेज यहां हम पोल 5 पर आगया अपने पास ने अब सबसे पर लें बचलों इमेज बनाएंगे हम यहां इमेज बनाएंगे इमेज बनाने के लिए को कि वर्चूल इमेज या पॉलिस पार्ट की साइड बनेगा तो यहाँ हम इसको बिल्कुए स्टेट करते हैं एक इस तरहörtे। यहाँ बिल्कुए इस तो करते हैं और यह भी देख पर रहे । तो हम ही देख पा रहे हैं कि तीनों यहां पर अप्रेंट होगा तो यहां एडेस और बीडेस एक बड़ा इमेज क्यों कि इमेज फॉर्मेशन में इमेज वर्चुल इमेज इसी तरीके से बनाते हम तो यह अपने पास एक वर्चुल इमेज प्राप्त हो चुका है तीन रेज के तरू बना दिया मैंने बात के लिए रहे हमने यह बात में क्यों किया था कि थोड़ा स्टेट अपने को दिखाए दे यह रेज अपने को स्टेट दिखाए दे यहां से स्टेट लाइन दिखाए दे ताकि आपको क्लियर हो कि हमने इमेज एडेस बीडेस पर इन इस focus से लेकर इस pole का जो distance होगा और यह a b जो object हमने ले रहा है इस से pole का distance क्या होगा object का इस से u होगा इसी तरीके से इस pole से लेकर बच्चो इस से b dash तका जो distance होगा वो v होगा और बच्चो मैं v को normally इस तरीके से यहाँ डिनोट करता हूं तागि हम u और v में जब calculation करें तो confuse नहीं रहें तो चलो डाइग्राम आपको समझ में आ रहें एक बारा आप इसको पोज़ करके बचो बना भी सकते हैं ठीक है अब इदे हम बात करें कि हमें किस तरीके से यहाँ मेरे फोर्मुलाइट ड्राइव करना है तो मैंने एक बात आपको कही थी कि दो ट्राइंगल्स हम लेंगे क्या लेंगे बच्छो दो ट्राइंगल्स हम लेंगे और दोनों ट्राइंगल्स को हम यहाँ सिमलर प्रूब करेंगे और यह दिस दो ट्राइंगल्स सिमलर होते हैं तो बच्छो उनका जो रैश्यो होता है जो उनका साइड का जो रैश्यो होता है वो क्या होता है स औरश का पर्पेंड्यकुलर सेक्इंड का पर्पेंड्युलर बेश बेश और हाइपोटेन से य॥ा इस लूझ सब्सक्राइब देख सकते हैं जो रियल इमेंज के लिए था तो यहाँ सबसे पहले मैं ट्रांगल्स होते है लोगिन boy suppressed पॉपेज में सेब्लॉटा ह्द्सटा रहेगा कोई चोटा ट्रांगल लेगा कोई अन्हों एकज़ रहेंगे एंगल्स इक्वल रहेंगे तो वो ट्राइंगल सिम्लर होगा और सिम्लर का प्रोपर्टी का होता है फिर उनका साइड का रेशो सेम रहेगा फर्स का पर पेंद करो पहले कि यहां कौन से ट्राइंगल सिंबलर आपको दिखाए दे रहे हैं ठीक है एंगल सम्टमेटी बराबर यही बताते रहेंगे तो पुछो फर्स्ट ट्राइंगल की जो मैं बात कर रहा हूं वस्स ट्राइंगल की में बात कर रहा हूं, तो देखो एक ट्राइंगल ले रहा हूं, ट्राइंगल अच्छे से देखना, फर्स ट्राइंगल ले रहा हूं बच्छो, on, बी, सी, and triangle, A-DOSE, B-DOSE, and C, देखो यह बात आपको समझना है, फर्स ट्राइंगल मेंने कौन सा लिया abc abc यह वाला ट्राइंगल लिया है और यह similarity कि क्लिकों बता रहा है A's यानि जो triangle समने लabout हो इस तरी की से triangle हो इस तरी की से समझन आ यह देस आगयका यह, B's आगये और यह C आगया ये बड़ा triangle हमने लिया त्रींगल कोन से लिया देखो A-B-C लिया है अब इसमें देखो इस ही के अंदर ही छोटा सा ट्राइंगल बाप्स बना दिया ए और बी वाला ऑफ बना दिया आप इनमें देखो यह एंगल दो बाजों कोमन हो चुका है यह इंगल दोनों के अंदर दोनों ट्राइंगल में एंगल तो को मनाएगा और यह जो दोनों एंगल है वो किसके रहेंगे 90 के रहेंगे तो दो एंगल एक्वल होगे तो यह एंगल भी बच्चो क्या रहेगा इक्वल रहेगा बाद समझ में है न क्या कहा कि इस बड़े ट्राइंगल के अंदर इस छोटे से ट्राइंगल को अमने लिया है जो एंगल सिक्कुल बना रहा है इसलिए दोनों ट्राइंगल से होगे से मोंगा तो काइट का रहेगा वो लिख लेते हैं फृत साइड कोन सी ले रहा है यह अब आप d sum Country चोटे ट्राइंकल ग्ला इसका बेस क्या है B बास समझ में आ गया बात समझ में बस्टो दीव सी चींद अब शाखने थोज़ इसए ताइगu ने मिलागियों को देखाइं है कि हैं कुछ बास समझ में वही बात कर रहा हो बच्चो जो लास्ट क्लास में ने किया था आप यह देखेंगे यहां बी और बीडेस के मीन में यहां एक पॉइंट पी आ रहा है अपने पास में अब मुखे बी सी साइड ची है अब में बी सी साइड ची था में क्या कर सकता हो सबसे पहले देखो लिख लो कि आपने क्या क roam कर लिया है आपको जो पी सी का वेल्यू पता है जो लेफ डिस्टेंस नेगेटिव मिले तो कॉन के वह को नेगेटिव होता है P B की बात करें आप पी से लेकर बज़ो B की बात करें तो अबजेक्ट ए माइनस का यू हो गे है और P B DAS की बात करें तो देखो बीडेसि मेंसे हम पीबी को माइनस कर देते हैं यहां भी देख सकते हैं यह बीडेसि चाहिए आपको तो इस पी-से लेकर सी मेंसे पीबी को माइनस आपने कर दिया है अब B-C चाहिए B-C मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तका portion यह portion चाहिए वे आपको पूरा तो क्या करो एड कर दो PC पलस क्या कर दो PB-S कर दो अब इतना बड़ा portion चाहिए तो इतने बड़े portion के लिए आप PC और PB-S को क्या कर दीजी एड कर दीजीए अब इस डाइग्राम के बच्चो यूज नहीं है तो मैं इसको यहाँ से साब कर देता हूँ तो यहाँ वेल्यू आप पूट करें यह कहता PB-S था यह PC और यह PB-S तो यह B-S से आगे ठीक है PC किता है बच्चो PC म-R आलगी मैं इसको फोकल में कर सकते हैं यही पर कर देंगे चाहिए हम PB-S PB PB किता है माइनस यू है यह माइनस यू आगे हो PC PC क्या है बच्चो माइनस आर है अपने पास में पलस PB-S और PB-S क्या है बच्चो भी अपने पास है इसको सोल करेंगे AB divided by ADAS B-S क्या है बच्चो यह माइनस माइनस पलस हो गया और यह पलस का क्या हो गया यू हो गया माइनस R माइनस R को बच्चो हम 2F लिख सकते Radius वो होता फोकल में का दबल होता है और यह V पलस का है और यह माइनस का तो यह माइनस का 2F हो गया एक्वस्तो आया है U-2F और V-2F यह अपने पाइक क्वस्टन आए फटापट से आप कुछ सेकिंड में पोस्ट कर देता हूं में और आप नोट कर लीजिए अब देखे बच्चोन अब दूसरे ट्राइंगल्स के हम बात करते हैं दो ट्राइंगल्स सिमलर पुरूफ कर दिये और दो ट्राइंगल्स हम यहां ढूंडते हैं जो सिमलर हो सकते हैं फीर हमें वही साईड का रैंस यहां देख लेना है यह É question number क्या था सर्ष्ट अपने पास देखे अब, ये B है, ये A है, ये P है, ये A DES है और ये बच्चो B DES है दो टाइंगल बना दिए मिले, कौंसे बनाएं, देखे अब, टाइंगल बनाएं कौंसे बच्चो? ये, ये, ये और ये, फर्स्ट टाइंगल तो ये अपने पास है आ, B और tabii, A, B, P सेगिंड कौन सा मनाया पुछो P A-DES B-DES मनला यह P A-DES B-DES यह वाला बनाया है यह ट्राइंगल बनाया है आपने पास समझ भे आगे दो ट्राइंगल से हमने बना दी है भई वापस से देख सकते हैं A P B A-DES P B-DES मनला यह दो ट्राइंगल यह वाले ट्राइंगल यह और यह ट्राइंगल उने बनाया है अब इन ट्राइंगल में एंगल देखे तो बचो यह एंगल दो दो 90 डिक्री है यह दो दो 90 डिक्री है यह एंगल थीटा है क्योंकि पॉल बाला यह थीटा है ये भी एंगल थीटा रहेगा ये भी थीटा रहेगा तो ये भी बच्चो कितना रहेगा थीटा तो आप ही देखेंगे ये दोनों एंगल भी इक्वल है ये भी 90 है तो ये एंगल भी इक्वल रहेगा ये दोनों जो ट्राइंगल है कौन कौन से ट्राइंगल नेम लिख रहा ह यह distance तो कहा है बुच्छो U है और यह distance क्या है इसका V है तेकर यह U- M- का यह प्लस करएगा भज़वाथ समझ में आरी निया आरी अब हमी side का ratio देखना इसमें AB ले लेता हूँ यह first side AB मेरे पास है इसके इसके divide में कोई है a-b-dash दो देखे वहाँ पर भी रेश्व a-b upon n-s-b-dash का ही था तो वह रेश्व आ रहा है divide इसका base क्या है बचो पी-b है इसका base क्या है पी-b-dash है तो p-b क्या है p-b क्या है दो को लिखा है आपने minus u है minus u है p-b-dash p-b-dash plus का v-m-s equation number 1 कितना आ गया second आ गया और equation first and second दोनों equal है हम equal कर सकते हैं ठीक आप note कर लीजिए note करेंगे ओके चलो मैं साब करता हूँ इसको तो यह दोनों equation में पास बना है और इन equation को यहाँ हम solve करते हैं from equation first and second ठीक है तो यहाँ from equation first and second solve करेंगे तो बचो यह जो ratio है वो किसके equal आ रहा है यह आ रहा है u minus 2f और v minus 2f के equal आ रहा है अपने पास में समझ में आ रहा है अब यह यहाँ से cross multiply आप कर दीजिए तो यह minus का u ठीक है आप मैं इसको एक बार लिग देता हूँ तो यह तो आपने पास बचो u minus 2f और यह v minus 2f यह minus u divided by क्या है v है ठीक है यह u और यह v आ गया जाते के लिए रहे calculation हम करते हैं तो अब v को u से multiply करें यह u v आ गया v को minus 2f से करेंगे minus 2f v आ गये equal u को v से करेंगे तो minus u v आ गया और यह minus minus यह plus का क्या आ गया 2f u आ गया minus minus plus का क्या हो गया अबने पास 2f u यहाँ पर आ चुका है तो बचो यह u v और यह u v यह दोनों किसके है वचो हमने पास minus के है अब यह हम इनको solve करते हैं और solve करने बाद में हमें तो वैसे ही calculation हमने पास आएगा तो देखिए बचो यह u v है यह भी u v है side आएगा तो 2 u v हो जाएगा minus minus plus इदर आएगा तो plus का हो जाएगा यह उदर जाएगा तो यह plus का हो गया 2f v यह already क्या है बचो 2fu अपने पास है तो आप देखेंगे 2 से 2 तो यहाँ cancel out हो सकता है यह u v आ गया यह minus का f v आ गया यह minus का f u आ गया equals to 0 आ गया अब हम इसमें divide कर रहे हैं बचो dividing by u v f u into v into f से हम इसको divide कर देते हैं हम जैसे divide करेंगे तो चलो यहाँ से result क्या आने वाला है लिखते हैं हम जब व यू v में भी divide होगा u v f का वही portion ने वैसे multiply महला वैसे हमने यहाँ triangle similar proof करके किया है last में वही calculus यू v f का dividing portion करना है तो minus f v divided by u v f minus f u divided by u v f equals to 0 तो यह तो बचो 1 upon f रहा यह 1 upon u रहा यह 1 upon v right equals to 0 यह दोनों portion उधर गए तो यह आगे बचो 1 upon v plus 1 upon u तो देखो यह आज हमने यहाँ virtually base के लिए भी मेरा formula proof कर दिया बहुत important हो मेरा 100% आवा बचो आपने आज सक इसको नहीं पढ़ा होगा ठीक है thank you बच्छ मेरा होगा बचो आपने आपना यह दो है